जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha King official पे। आइए हम khortha Dose के पंद्रहवें एपिसोड में हम शुरुआत सोलहवें एपिसोड में आते हैं। इसके पूर्व में आपको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके सपरिवार को। आप कुशल मंगल रहें और आपके घर में हमेशा दीप जगमगाता रहे और आप उसी दीप ज्योति की तरह चमकते रहें, अपने घर में, अपने परिवार में, अपने माँ बाप के लिए हमेशा चमकते रहें, यही हम कामना करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो सेशन के, और इसमें से हम बात कर रहे हैं वो है आज का ये एपिसोड जो वीडियो सेशन है वो उसका सोलहवां एपिसोड होगा, यानी सोलहवां क्लास होने वाला है। डेली हम लोग इसमें से बात करते हैं, टॉपिक वाइज कवर करते हैं, जिसमें से आज जिस टॉपिक के बारे में हम आज चर्चा करेंगे वो है खोरठा के साहित्य जाने माने साहित्यकार doctor A K Jha. Doctor A K Jha ji के बारे में आज हम जो वो डिटेल में समझने वाले हैं और इनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को आज हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज के पहले सवाल की ओर। और आज का पहला सवाल है कि डॉक्टर ए के झा जी के पूरा नाम बतावा। तो डॉक्टर ए के झा जी का पूरा नाम क्या है? तो इनका पूरा नाम है अजीत कुमार झा। अजीत कुमार झा इनका पूरा नाम है। बता दें कि अजीत कुमार झा जिनको झारपात या तो फिर खोरठा घारेक मुंधी खूंटा माना गया है और ये दो उपनाम से ये जाने जाते हैं। झारपात के उपनाम से तो आपने कई बार सुना होगा कि झारपात किस किन्हें उपनाम से किस उपनाम से जाना जाता है या किन्हें कहा जाता है झारपात, तो ये तो आपको पता होगा कि ये ए के झा जी को बोला जाता है। ए के झा जी का पूरा नाम अजीत कुमार झा है। इसके अलावे महेंद्र नाथ गोस्वामी ने इन्हें खोरठा घारेक मुंधी खूंटा भी एक ही संज्ञा जो है वो दी है। जिस प्रकार से श्रीनिवास पांडरी को खोरठा साहित्य ए, खोरठा साहित्य के कई उपनामों से जाने जाते हैं और उन्हें अलग अलग व्यक्तियों ने उन्हें जो वो उस उपनाम से पुकारा था, ठीक है। तो जैसे खोरठा के भीष्म पितामह ये विश्वनाथ दसौंधी राज्य के द्वारा बोला गया था श्रीनिवास पांडरे को। तो इस प्रकार से कुछ साहित्यकार होते हैं जो अन्य साहित्यकारों को सम्मान में उन्हें जो वो कुछ उपनाम से संबोधित करते हैं और यहाँ से सवाल आपके एग्जाम्स में कई बार पूछे भी जाते हैं। तो झारपात के नाम से तो आपने कई बार सुना ही होगा। इसके अलावे इन्हें खोरठा घारेक मुंधी खूंटा उपनाम से भी जाना जाता है। यानी अगर खोरठा घर है तो एक ये खूंटा के रूप में मजबूत स्तंभ के रूप में ये माने जाते हैं, मजबूत स्तंभ के रूप में ये माने जाते हैं। तो ये आपको याद रखने हैं। तो अगर देखा जाए तो खोरठा में एक मजबूत स्तंभ के रूप में ये मानते हैं। हालांकि कई कई स्तंभ होते हैं, उनमें से ए के झा जी जो है वो खोरठा घर का एक मजबूत स्तंभ के रूप में माने जाते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल की ओर आते हैं।
अगला सवाल है आपका कि डॉक्टर ए के झा जी के उपनाम बतावा। तो इनका उपनाम जो वो झारपात है, झारपात उपनाम से जाने जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है डॉक्टर ए के झा जी के बापे का नाम बतावा। तो इनके पिता का नाम लक्ष्मी नारायण झा है, लक्ष्मी नारायण झा था तो इनके पिता का नाम। और ये कह सकते हैं कि कोई बहुत बड़े परिवार से तो नहीं थे, ये सिंपल परिवार से बिलोंग करते थे, लेकिन इनका जो कौशल था और खोरठा के प्रति इनका जो समर्पण था, उन्हें जो वो आज एक अलग स्थान देता है खोरठा साहित्य के क्षेत्र में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इनके पिता का नाम अगर आप, आपसे पूछा जाए कि ए के झा जी के पिता का नाम ए, आपको बताना है कि इनके बापे का नाम किए ले, तो लक्ष्मी नारायण झा था। डॉक्टर ए के झा जी के मायक नाम बतावा। तो डॉक्टर ए के झा जी के मायक नाम की है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी इनमें से कोई नहीं। इनका जो नाम था वो था कुसुम बाला देवी। ऑप्शन में कोई भी नहीं शामिल है, तो ऐसा सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, कोई ऑप्शन में नहीं देगा और इस तरह से सवाल भी आपसे बन सकते हैं। कभी भी आप ये ना सोचे कि हो सकता है कि ऑप्शन डी में दिया कौन होना है और तीन दिया तो यही तीनों में से कोई एक होगा और आप टिक करके आ जाए, ऐसा कभी भी गलती ना करें। जब आपको आता हो तभी आप आंसर करें, अन्यथा आंसर ना करें। तो याद रखना है ए के झा जी के माए का नाम किए ले तो इनकर माए का नाम कुसुम बाला देवी था। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इनका सही आंसर हो जाएगा कुसुम बाला देवी, यानी ऑप्शन नंबर डी, जो कि किसी भी ऑप्शन में शामिल नहीं है। अगला सवाल है कि डॉक्टर ए के झा जी के जन्म ठाव बतावा, इनका जन्म स्थान कहाँ पे है? तो इनका जन्म चंडीपुर बोकारो में इनका जो वो जन्म हुआ है। तो स्थान अगर आपसे पूछा जाए तो चंडीपुर बोकारो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि डॉक्टर ए के झा जी के जन्म बच्छर बतावा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जन्म तिथि बताइए कि कौन सी तिथि को इनका जन्म हुआ था और किस वर्ष इनका जन्म हुआ था, तो 20 जून उन्नीस सौ उनचालीस को इनका जन्म हुआ था डॉक्टर ए के झा जी का। कहीं पर आपको फरवरी, फरवरी जो है वो 2 फरवरी भी आपको कई जगह पे मिलेगा, लेकिन ये आपको याद रखना है 20 जून उन्नीस सौ उनचालीस इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें से आप कंफ्यूज नहीं होना है। 20 जून उन्नीस सौ उनचालीस जो वो ये ऑफिशियल डाटा है। साथ ही साथ जो खुद डॉक्टर ए के झा जी ने जो पुस्तक लिखी है उनमें से शामिल उनका जन्मतिथि जो वो यही डेट शामिल किया गया है, इसीलिए हम उनके ही पुस्तक से इनका जन्मतिथि हम लेकर के आए हुए वहीं से आपको बता रहे हैं। जैसे इन्होंने कई एक ग्राम इस व्याकरण की पुस्तक लिखी है इन्होंने, खोरठा सहित सदानिक व्याकरण, वहाँ पे शामिल किया गया है। इसके अलावे और कई ऐसे पुस्तक हैं जिन पे जो इनका जो वो जन्मतिथि उसमें शामिल किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है डॉक्टर ए के झा कौन जगह स्टोर कीपर के रूप में नौकरी करो हला? तो डॉक्टर ए के झा जी है जो वो किस जगह पे स्टोर कीपर के रूप में नौकरी करते थे? तो यहाँ पे याद रखना है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीटीपीएस यानी पतरातू थर्मल पावर स्टेशन। यहाँ पे ये स्टोर कीपर के रूप में कार्य करते थे। अब यहाँ पे सवाल उठता है पीटीपीएस यानी पतरातू थर्मल पावर स्टेशन, तो इसके बारे में बताने के पूर्व में हम एक एक करके सभी ऑप्शन को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले पतरातू थर्मल पावर स्टेशन के बारे में बता दें, उन्नीस सौ बासठ में इसका जो वो स्थापना हुआ था। AK Jha जी यहाँ पे जो वो 1975 से लेकर के 1975 से लेकर के 1999 ईस्वी तक, 1999 ईस्वी तक जो यहाँ पे ये कार्य इन्होंने किया, नौकरी के रूप में इन्होंने यहाँ पे कार्य किया है। तो ये आपको टाइम पीरियड भी हो सकता है, पूछा जा सकता है। अब ऑप्शन में अगर देखा जाए तो यहाँ पे बोकारो स्टील प्लांट, यहाँ पे ये नाम आपको दिख रहा है, तो ये इसके बारे में भी थोड़ा सा हम बता दें कि बोकारो स्टील प्लांट जो है इसका स्थापना सोवियत संघ के सहयोग से 29 जनवरी उन्नीस ईस्वी को किया गया था। ठीक है, 29 जनवरी 29 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को इसकी स्थापना होती है। इसका निर्माण कार्य अगर आपसे पूछा जाए तो इसका निर्माण कार्य जो वो 6 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को, छः छः अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को जो वो इसमें निर्माण कार्य शुरुआत होती है। ठीक है, 6 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को इसका जो वो निर्माण कार्य की शुरुआत होती है, 6 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को। बता दें कि बोकारो स्टील प्लांट जो है यह भारत का प्रथम स्वदेशी इस्पात संयंत्र के रूप में जाना जाता है। तो भारत के प्रथम इस्पात संयंत्र के रूप में माना जाता है बोकारो स्टील प्लांट को, जहां पे ब्लास्ट फर्नेस यानी धमन भट्टी का जो कार्य की शुरुआत होती है वो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी से इसमें ब्लास्ट फर्नेस के कार्य शुरुआत होती है। तो इन सारे महत्वपूर्ण फैक्टरों के बारे में आपको याद रखने हैं। अब एक यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख रहा है BCCL Dhanbad, Bharat coking coal limited, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी और इसके बारे में आप सभी को पता ही होगा। ये बता दें कि झारखंड ही नहीं पूरे भारत में अगर देखा जाए तो उनका जो जीडीपी है उसमें इन सभी चीज़ों का, इन जो भी यहाँ पे संस्था है, इन संस्थाओं का जो सहयोग रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अहम सहयोग रहा है और काफ़ी ज़्यादा अहम भूमिका देखने को मिलता है भारत के जीडीपी में। झारखंड का तो जो भी स्थिति है वो तो किसी से छुपा नहीं है, आप लोगों ने जानते ही, आप लोगों को पता ही होगा इसके बारे में। लेकिन आपको याद रखना कि भारत के जीडीपी में काफ़ी ज़्यादा योगदान है इन चारों संस्थाओं का। ठीक है, और एक है डीवीसी बोकारो, इसका स्थापना अगर बात करें तो इन्हें उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में कमीशन किया गया डीवीसी का, जिसकी क्षमता जो वो 630 मेगावाट यानी 210 मेगावाट का तीन यूनिट इसमें से शामिल किया गया है, जो कि टोटल क्षमता अगर देखा जाए कार्य क्षमता तो वो 630 मेगावाट का है बोकारो ए डीवीसी बोकारो का। ठीक है, तो ये चारों ऑप्शन के बारे में आपको ध्यान रखने हैं। अगला सवाल है कि मौसम विज्ञानी उपनाम में कौन khortha sahityakar जानल जा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर ए के झा जी को मौसम वैज्ञानिक के रूप में भी माना जाता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, और साथ ही साथ एक चीज़ और याद रखना कि धारा गगन जैसे सिद्धांत में इन्हों इनका जो योगदान है वो काफ़ी ज़्यादा योगदान है। तो कई बार सवाल यहाँ से भी पूछा जाता है कि इनमें से कौन से khortha sahityakar जो कि मौसम वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं, मौसम वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं, तो ए के झा है, जिन्हें ए, जिन्होंने जो वो धारा गगन सिद्धांत के बारे में बताया था। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कौन बछर झा जी डॉक्टरेट उपाधि देल हला? तो इसका जो सही आंसर आपको बताना है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो वो इसका ए, ऑप्शन इसका सही सी हो जाएगा, वो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि डॉक्टर ए के झा जी के सहयोग से कौन बछर खोरठा ढाकी क्षेत्र कमेटी कोठार के रामगढ़ करल गेल है? तो झा जी के सहयोग से खोरठा ढाकी क्षेत्र कमेटी कोठार, तो कई बार तो यहाँ सवाल पूछता है कि खोरठा ढाकी क्षेत्र कमेटी कोठार किस जिले में स्थित है? तो यह तो जो है वो रामगढ़ में स्थित है, रामगढ़ जिले में स्थित है। इसकी स्थापना झा जी के सहयोग से कब किया गया था? तो इसकी स्थापना होती है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को इसकी स्थापना होती है। अगला सवाल है, खोरठा के कौन समय काल के झा जी काल मानल गेल है? तो खोरठा के किस समय काल को जो है वो झा जी का काल माना जाता है? अब क्यों माना जाता है इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे और एक एक करके सभी चीज़ों को समझने का प्रयास भी करेंगे। तो बता दें कि इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी 1975 ईस्वी से लेकर के 2000 ईस्वी तक के जो समय काल माना जाता है वो खोरठा के झा जी काल माना जाता है। अब ऐसा क्यों माना जाता है? क्योंकि झा जी का जो साहित्यिक रचनाएं, जो खोरठा के साहित्य रचनाएं हैं, इस समय में काफ़ी ज़्यादा रचनाएं देखने को मिलता है। जिसमें से अगर बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी में इनका एक रचना आया था ए, खोरठा काठे गद्य खंडी। फिर उन्नीस सौ चौरासी में आता है खोरठा काठे पैदे खंडी। उन्नीस सौ सतासी में सामाजिक सरजूत निशन जो कि एक काव्य था। फिर उसके बाद इन्होंने खोरठा सहित सदानिक व्याकरण उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में लिखा। मेका मेकी ना मेट माट उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में इन्होंने एक नाटक भी लिखा। खोरठा रस छंद अलंकार जैसे एक नाम से पुस्तक इन्होंने उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित किया। उसके अलावा झारखंडी भाषा संस्कृति के विभिन्न पहलुओं पर विचार जैसे पॉइंट के ऊपर में इन्होंने खोरठा के रचनाएं इन्होंने की उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। खोरठा लोक कथा जैसे रचनाओं का संपादन किया। एक टोकी फूल, खोरठा गद्यपद संग्रह, दो डार जिरहुल फूल, तितकी पत्रिका, दो डार परास फूल जैसी कई रचनाओं का इन्होंने संपादन भी किया है। और ये समयकाल जो माना जाता है 1975 से लेकर के 2000 के बीच का जो टाइम पीरियड है, वो इनका जो योगदान है वो काफ़ी ज़्यादा अहम योगदान माना जाता है खोरठा के क्षेत्र में। इसीलिए इस समयकाल को जो वो झा जी के काल, झा जी काल मानल गेलै खोरठा के साहित्य में।
अगला सवाल है कि एकर में कौन रचना AK Jha जी की लिखल नाय लागे। ऐसे सवाल भी आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी रचना जो वो AK Jha जी के द्वारा नहीं लिखी गई है। तो खोरठा काठे पैदे खंडी, खोरठा काठे गैदे खंडी और सामाजिक सरजूत निशन, ये तीनों रचनाएं तो इनके द्वारा लिखा गया है। लेकिन ऑप्शन डी की अगर बात करें हम मत्स्यगंधा, तो बता दें कि मत्स्यगंधा जो है यह शिवनाथ परमाणिक के द्वारा लिखी गई एक रचना है जिसमें से कुल ग्यारह खंड है। ठीक है, कितनी खंड है इसमें? कुल ग्यारह खंड है। और ये रचना जो लिखा गया वो महाभारत के एक पात्र है मत्स्यगंधा, उसी पर आधारित यह रचना है। तो यह भी सवाल जो वो कई बार पूछा गया कि मत्स्यगंधा जो है वो रचना ककर लिखल लागे, तो यह रचना जो वो शिवनाथ परमाणिक जी के द्वारा लिखा गया है। बाकी के ऊपर के तीन ऑप्शन जो है खोटा काठे गैदे खंडी, खोटा काठे पैदे खंडी और सामाजिक सरजूत निशन, ये तीनों रचनाएं जो वो झा जी के द्वारा लिखा गया है। अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह का। एकर में कौन रचना AK Jha जी के लिखल नाय लागे? तो रुसल पुटूस, कविता पुराण, सैर सगरठ और पुटी आर पालू। तो कविता पुराण यह तो इनके द्वारा लिखा गया रचना है जो कि एक बाल विषय कविता है जो कि उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में लिखा गया था। सैर सगरठ की अगर बात करें तो सैर सगरठ जो वो एक खोरठा उपन्यास है जिन्हें दो हज़ार ग्यारह में झा जी के द्वारा, ये याद रखना कि इसका जो प्रकाशन हुआ था दो हज़ार ग्यारह में हुआ था। ठीक है, तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखने हैं। आगे हम बात करेंगे अगला जो इसका, और साथ ही साथ याद रखेंगे सैर सगरठ जो है इसका एक और प्रकाशन दो हज़ार चौदह ईस्वी में भी आया था, दो हज़ार चौदह में। लेकिन दो हज़ार ग्यारह में इसका जो, जो प्रथम प्रथम संस्करण आता है सैर सगरठ जो कि उपन्यास है। पोटी और पालू क्या है? तो पोटी और पालू एक शब्दचित्र है जो कि AK Jha जी के द्वारा एक चर्चित शब्दचित्र के रूप में माना जाता है पोटी और पालू। इसके, इस शब्दचित्र के बारे में हमने पूरे डिटेल से वीडियो दे रखा है चैनल पे, अगर आपने नहीं देखा है तो वहां पे आप जा करके देख पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी रूसल पुटूस। अब सवाल उठता है कि रूसल पुटूस किसकी रचना है, तो इन चीज़ों के बारे में तो हमने पढ़ लिया, लेकिन रूसल पुटूस के बारे में बात करें तो यह शिवनाथ परमाणिक के द्वारा लिखी गई एक कविता संकलन है जिसमें से कई सारी कविताओं का संकलन किया गया है और इसे लिखा किसने, तो शिवनाथ परमाणिक ने लिखा है रूसल पुटूस। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है मेका मेकी ना मेट माट झा जी लिखल कैसन रचना लागे। तो मेका मेकी ना मेट माट यह रचना जो वो किस प्रकार की रचना है, तो यह एक नाटक है। क्या है? यह एक खोरठा नाटक है जो, जो कि कब लिखा गया था, तो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में इसका जो वो प्रथम संस्करण आता है और दो हज़ार तेरह में इसका जो वो अगला संस्करण यानी द्वितीय संस्करण आता है। तो पर, प्रथम संस्करण अगर आपसे पूछा जाए प्रथम प्रकाशन कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हो गया था। और झा जी के द्वारा लिखा गया एक नाटक है मेका मेकिना मेटमाट। कई बार सवाल आपको एग्जाम्स में देखने को मिला होगा यहाँ से और कई बार सवाल जो वो पूछा भी जाता है, तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है खोरठा गद्य पद्य संग्रह के प्रकाशन बछर बतावा। तो खोरठा गद्य पद्य संग्रह के बारे में अगर आपसे बता दें तो यह रचना इसके बारे में हम क्यों बता रहे हैं, तो बता दें कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह जो है यह रचना जो है वो इसको लिखा किसने है, तो ए, लिखा तो एक किसी एक व्यक्ति ने नहीं लिखा, किसी एक साहित्यकार ने नहीं लिखा है। इसके जो प्रधान संपादक है, इसके जो प्रधान संपादक हैं वो कौन है, तो वो झा जी हैं। AK Jha जो है वो इनके प्रधान संपादक हैं, जबकि कार्यकारी संपादक हैं जो वो है शिवनाथ परमाणिक। शिवनाथ परमाणिक इसके कार्यकारी संपादक हैं और प्रधान संपादक जो है इस पुस्तक के वो हैं कौन, तो AK Jha जी हैं। बता दें कि इस पुस्तक की अगर हम खासियत बताएं उसके पूर्व में थोड़ा सा हम बता दें कि प्रकाशन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इस पुस्तक का जो वो प्रकाशन हुआ था। अब सवाल उठता है कि इस पुस्तक में ऐसा क्या है जो कि किसी एक ने नहीं लिखा है, तो बता दें कि इसमें कई सारी रचनाएं शामिल की गई हैं, जिसमें से अगर बात करें तो कहानी, इसमें कहानी भी है, इसमें लेख भी है, इसमें अगर बात करें तो संस्मरण भी है, इसमें संस्मरण भी शामिल किया गया है। इसमें से बात करें तो यात्रा वृत्तांत भी शामिल किया गया है, यात्रा वृत्तांत भी है। इसके अलावा अगर बात करें तो इसमें शब्द चित्र भी शामिल किया गया, जो कि पूटी और पालू के बारे में हमने बात किया था, तो इसमें शब्द चित्र भी शामिल किया गया है। इसमें जो वो जीवनी भी शामिल किया गया है, दो जीवनी इसमें शामिल है, बड़का बुजुर्ग बिरसा और शेख भिखारी, दो जीवनी भी यहाँ पढ़ना है, और एक डाह एकांकी नाटक भी पढ़ने हैं। इसके अलावे आपको यहाँ पे कुछ लगभग तेईस जो वो यहाँ पे कविता भी आपको देखने को मिलेगा। तो चौदह गद्य रचनाएं हैं और तेईस जो वो पद्य रचनाएं, चौदह जो वो गद्य रचना है और तेईस ठो जो है वो पद्य रचना है। इसीलिए तो इस पुस्तक का नाम रखा गया है खोरठा गद्य पद्य संग्रह, यानी इसमें गद्य रचना भी है और पद्य रचना भी है। गद्य रचना में क्या क्या आता है तो हमने बता दिया, कहानी, लेख, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत, जीवनी, ठीक है। उसके अलावे ना, नाटक हो गया, उपन्यास हो गया, ये सभी जो है वो गद्य रचनाओं के अंतर्गत आता है। पद्य रचनाओं में अगर हम बात करें तो काव्य, खंड काव्य, कविता, दोहा, ये सभी जो वो एक पद्य रचनाओं में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1989, यानी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इस पुस्तक का जो प्रकाशन हुआ था। और द्वितीय प्रकाशन की अगर बात करें तो 2020 ईस्वी में इसका जो वो दूसरा संस्करण आया था। ये दोनों चीजें आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल की ओर आते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं, पूटी और पालू कैसन रचना लागे। तो पूटी और पालू जो वो क्या है, एक शब्द चित्र है। क्या है, यह एक शब्द चित्र है जो कि किसके द्वारा लिखा गया, तो डॉक्टर ए के झा जी के द्वारा लिखा गया रचना है, जो कि एक शब्द चित्र है, जो ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित शब्द चित्रों में से एक माना जाता है। हालांकि खोरठा में ज़्यादा शब्द शब्द चित्र तो नहीं मिलेगा, यहाँ पे खोरठा में चार शब्द चित्र आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण शब्द चित्र माना जाता है वो माना जाता है पूटी और पालू को ही। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
गलत मेल के छांटा, एक तरफ आपको रचनाएं दी रखी है और दूसरी तरफ रखा है किस प्रकार की रचना है वो। जैसे सैर सगरठ या एक उपन्यास है तो ये बिल्कुल सही है, सैर सगरठ जो वो एक उपन्यास है। मेका मेकी ना मेट माट ये एक नाटक है तो ये भी सही है। पोटी और पालू एक शब्दचित्र है तो ये भी सही है। जबकि सामाजिक सर्जित निशन जो है यह क्या है, तो यह एक काव्य है। और काव्य जो है वो इसके अंतर्गत आता है तो पद्य रचनाओं के अंतर्गत आता है। क्या है? पद्य रचनाओं के अंतर्गत आता है। और सामाजिक सर्जित निशन जो वो एक ए, पद ए, पद रचना काव्य है, है ना। तो अगर पूछा जाए कि सामाजिक सर्जित निशन ए, के लिखल हथी तो डॉक्टर एक झा जी लिखल हथिन, ठीक ने, झा जी के द्वारा लिखल गेल है, जे कि एक काव्य लगे, की लगे, एक काव्य लगे, ठीक है। इन चीज़ों के बारे में आपको याद रखने हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और, और बता दें कि सामाजिक सर्जित निशन की जो लिखा गया था वो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में, सामाजिक सर्जित निशन जो लिखा गया था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में इसका प्रथम संस्करण आता है और दो हज़ार दस ईस्वी में इसका दूसरा प्रकाशन आया था। तो यहाँ से भी सवाल जो वो पूछे जा सकते हैं। अगला सवाल है, खोरठा सहित सदानिक व्याकरण की रचना बच्छर बतावा। खोरठा सहित सदानिक व्याकरण की रचना बच्छर आपको बताना है। खोरठा सहित सदानिक व्याकरण की रचना के अगर बारे में हम बात करें तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में खोरठा सहित सदानिक व्याकरण, जो कि खोरठा के, खोरठा का पहला व्याकरण के रूप, व्याकरण पुस्तक के रूप में माना जाता है, खोरठा सहित सदानिक व्याकरण। उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में इसका प्रथम संस्करण आया था और दो हज़ार दस ईस्वी में इसका दूसरा संस्करण आया था। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं, डॉक्टर ए के झा जी की मृत्यु बच्छर बतावा। तो ए के झा जी के बारे में जो हमने उम्मीद किया कि जो सवाल हमने शामिल किया है, यहाँ से आपको लगभग सवाल, अगर यहाँ से सवाल पूछा जाता है तो इतने सवालों में से आपके सवाल जो वो देखने को मिल जाएंगे। बाकी के प्रकाशन वर्ष आपको याद रखना ही होगा। रचना वर्ष अगर आप याद नहीं रखते तो यहाँ पे आपको गलत होने के चांसेस रहेंगे सवाल, यहाँ पे आप सवालों को गलत कर पाएंगे, गलत कर लेंगे। इसके बारे में अगर बता दें कि झा जी के बारे में अगर थ्योरी सेशन आपको देखना है तो ऑलरेडी हम पहले जीवन परिचय के बारे में एक वीडियो थ्योरी सेशन हम पहले ऑलरेडी बना चुके हैं। ये सिर्फ आपको एमसीक्यू यहाँ पे करवाया जा रहा है, इसलिए हम डिटेल में पूरा नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ एमसीक्यू के माध्यम से यहाँ पे हम लोग जो वो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे शामिल किए हैं एमसीक्यू के माध्यम से। अगर आपको डिटेल में पूरा जाना है, उनके साहित्य रचनाओं के बारे में, किस रचना के संपादन किया, कब जन्म हुआ, उनके पूरे जीवन परिचय के ऊपर में हमने वीडियो बना करके रखा है। उस वीडियो का लिंक, ए, लिंक जो वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां से आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, तो डॉक्टर ए के झा जी के मृत्यु जो यानी निधन जो हुआ था वो कब हुआ था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी 29 सितंबर 2013 ईस्वी को। 29 सितंबर 2013 ईस्वी को इनका जो वो निधन हो गया। और ऐसा माना जाता है कि खोरठा के एक स्तंभ के रूप में माना जाता है कि खोरठा का एक स्तंभ जो वो समाप्त हो गया। जैसे जिस तरह से हमने देखा था कि श्रीनिवास पांडे के निधन पर पूरे ऐसे लग रहा था जैसे खोरठा में एक मातम सा छा गया था, ऐसा लग रहा था कि जैसे खोरठा टूअर हो गया है, ऐसा माना जाता था। तो ठीक उसी प्रकार से AK Jha जी का जब निधन होता है तो यहाँ से भी जो वो खोरठा के एक बड़ी क्षति मानी जाती है, जिन्होंने खोरठा के क्षेत्र में कई सारे महत्वपूर्ण योगदान इन्होंने दिया है। डॉक्टर AK Jha प्रगतिशील विचारक साहित्यकार हला। झा जी की भाषा ठेठ खोरठा और भाषा शैली जो वो तनी कलिष्ठ है, जकरा ढेर कोई बुझे ना पारत। झा जी आपन रचना में मानववाद कर भावना कर बेसी बल देल हत। AK Jha जी योगदान खोरठा क्षेत्र में जुग जुग तक याद करल जीते। झा जी कोई सामान्य व्यक्ति नहीं माने जाते हैं, खोरठा के एक दिग्गज साहित्यकारों में से एक माने जाते हैं। और यह कह सकते हैं कि इनकी रचनाओं को युगों युगों तक याद रखा जाएगा। जब जब आप रचनाएं पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि इन्होंने क्या रचनाएं की है। हालांकि इनकी रचना जो लिखे गए है वो थोड़ा सा ठेठ भाषा तो है और साथ ही साथ इनका जो शब्दावली है वो बड़ा ही कठिन शब्दावली है। आप इनकी जब रचनाएं पढ़ेंगे तो आपको वाकई में लगेगा कि एक्चुअल में जो ठेठ खोरठा है वो झा जी की रचनाओं में देखने को मिलता है। तो ये सभी चीज़ें जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, डॉक्टर AK Jha जी के लिखल उपन्यास सैर सगरठ के रचना बछर बतावा। तो आपको सैर सगरठ जो ए, उपन्यास है इसका रचना वर्ष आपको बताना है कमेंट के माध्यम से। इसका आंसर आप कमेंट करके हमें बताएंगे कि इसका सही आंसर क्या होगा। और उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप सभी को एक बार फिर से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे परिवार को। आप हमेशा जहां भी रहें इसी ज्योति के साथ, दीपक के साथ और पूरे हमेशा प्रज्वलित रहें, अपने परिवार का नाम रोशन करें और हमेशा अपने परिवार का जो एक चिराग होता है उसके रूप में आप हमेशा प्रज्वलित होते रहें और परिवार को पूरा उजाला करते रहें। यही कामना करते हैं हम अपने पूरे परिवार के साथ। आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। khortha King official के पूरे परिवार की तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं, हार्दिक हार्दिक बधाई। तो मिलते हैं कल हम नए वीडियो सेशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। और कल जो आपका क्लास होगा, कल अगर हम बात करें तो अगले जो साहित्यकार के बारे में जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो साहित्यकार कौन से होंगे, तो वो साहित्यकार हैं शिवनाथ परमाणिक। शिवनाथ परमाणिक जी के बारे में जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लेकर कल आएंगे। तो कल हमारे साथ बने रहें इसी तरह से। तब तक के लिए आप सभी को एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं।